नमस्कार दोस्त, आज की इस क्लास में हिंदी के 10 क्वेश्चन आपसे पूछूंगा समास के। इन 10 क्वेश्चन में से आपको अगर एक भी क्वेश्चन नहीं आता है तो इसका मतलब आप हिंदी में भी फिसड्डी रह गए हैं। मेरा नाम Viplav Singh है, आप the VIP academy देख रहे हैं दोस्त। ज़बरदस्त क्वेश्चंस के साथ आप लोगों के सामने आ गया हूं। तो पहले क्वेश्चन से लास्ट क्वेश्चन तक आप लोगों को पूरी लाइव सेशन को देखना है और अब अपने आंसर्स को चूज़ करना है। तो चलिए दोस्त, पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, शूलपाणि शब्द में समास क्या है? देखिए, समास का मतलब होता है छोटा करना। क्या होता है मतलब? छोटा करना, यानी कि जब दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर जो नया छोटा शब्द मिलता है दोस्त, उसे आप समास बोलते हो। यहां पर अगर आप शूलपाणि देखें तो शूलपाणि का मतलब हुआ शूल है हाथ में जिसके, अर्थात शिव। तो यहां पर आंसर आ जाएगा बहुब्रीहि समास। क्या आंसर आ जाएगा यहां पर? बहुब्रीहि समास आ जाएगा, यानी कि जिस समास के दोनों पद अप्रधान हो और समस्त पद के अर्थ के अतिरिक्त कोई सांकेतिक अर्थ निकलकर सामने आता हो, उसे बहुब्रीहि समास बोलते हैं। तो यहां पर जब आप आंसर को चूज करेंगे दोस्त, तो यहां पर आंसर आपका क्या हो जाएगा? आपका यहां पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, बिल्कुल आराम से। ठीक है दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वीडियो जबरदस्त हैं, लाइक करते रहें, प्यार दिखाते रहें। यथाशक्ति में समास है। अब यथाशक्ति बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन, आप मुझे बताइए यथाशक्ति मतलब शक्ति के अनुसार, इसका मतलब क्या हुआ? यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार। इसके अंदर आपने देखा ये यथा जो शब्द है, ये यथा क्या है? ये एक अव्यय है, इसीलिए यहां पर अव्ययी भाव समास होगा। क्या होगा? अव्ययी भाव समास। ठीक है, जैसे कि एक और वर्ड अगर आ जाए यहां पर, जैसे यथाकर्म, यथाकर्म, ये भी आपका अव्ययी भाव हो जाएगा। ठीक है, option number one. Next question देखिए दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी समास में दोनों पद प्रधान हो तथा विग्रह करने पर और अथवा या लगता हो तो उसे क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्त। देखिए, जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हो उसे द्वंद्व समास कहते हैं। क्या बोलते हैं? द्वंद्व समास। और विग्रह करने पर और या अथवा लगे, और अथवा या या, सीधा आंसर आप देंगे द्वंद्व समास। ठीक है, जैसे कि ठंडा गर्म, उसके अलावा नर नारी। एक और एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, जैसे कि हम्म, नया पुराना, तो ये द्वंद्व समास होगा। ठीक है दोस्त, तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है दोस्त? तीसरा तो मेरे ख्याल से ये था, चौथा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, पाप पुण्य। पाप पुण्य शब्द में कौन सा समास है? अब देखिए जो हमने पहले क्वेश्चन किया था वहीं से आप समझ गए होंगे, आंसर होगा यहां पर द्वंद्व समास। क्या होगा दोस्त? द्वंद्व समास यहां पर जो है आंसर होगा। देखिए यहां पर क्या बनेगा? पाप और पुण्य। क्या? पाप और पुण्य। तो आपको पता है जिन दो शब्दों के बीच में अगर विग्रह करेंगे आप तो अगर और आए, उसके अलावा एवं आए या आए, तो वो द्वंद्व समास के एग्जाम्पल हो जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है अशालता शब्द में कौन सा समास है? आशालता, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्त। यहां पर हम देखते हैं आशालता का मतलब होता है आशा रूपी लता, आशा रूपी लता। ठीक है, तो यहां पर आंसर होगा कर्मधारय। ठीक है, जब दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर जो नया और छोटा शब्द बनता है उस शब्द को आप समास बोलते हैं। सीधी बात है। कर्मधारय समास किसमें होगा? आप ध्यान से यहां पर देखिए, वह समास जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है, वहां पर कर्मधारय ही जो है आपका आंसर आएगा। वहां पर आंसर कौन सा आएगा आपका? कर्मधारय आपका आंसर आएगा। ठीक है दोस्त, अब हमारी वीडियोस को दोस्तों लाइक करते रहना है, दोस्तों तक पहुंचाते रहना है। और ये जो क्लासेस आपकी हैं ये ज़बरदस्त क्लासेस है और बहुत जल्दी मैं CTET के अलावा दूसरे एग्जाम्स की क्लासेस भी स्टार्ट करने वाला हूं, तो बने रहे हमारे साथ। देशभक्ति शब्द में कौन सा समास है? देशभक्ति यानी कि देश की भक्ति। देशभक्ति का आप अगर लिखेंगे तो आ जाएगा देश की भक्ति। ठीक है, इसमें आपने क्या देखा? इसमें आपने देखा तत्पुरुष समास को। किसको? तत्पुरुष समास को। इसमें दूसरा पद प्रधान होता है, इसमें दूसरा पद प्रधान होता है और कर्ता और संबोधन कारक को छोड़कर शेष, याद रखना यहां पर तत्पुरुष समास होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है गौरी शंकर शब्द में कौन सा समास है? गौरी शंकर मतलब गौरी और शंकर।
गौरी और शंकर। आपको पता है यहाँ पर और आ गया तो हम पहले इस क्लास में वो कर चुके हैं। द्वंद्व समास यहाँ पर आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? द्वंद्व समास। ये क्वेश्चन हमने पहले भी तो किया था ऐसा। <coughs> आई एम सॉरी। गौशाला में कौन सा समास है? गौशाला, इसमें दोस्तों तत्पुरुष समास आएगा। कौन सा आएगा? तत्पुरुष। यहाँ पर गलती बहुत ज्यादा होती है। यहाँ पर गौशाला को अगर आप देखें तो इसका गो के लिए शाला क्या होगा? गो के लिए शाला, यानी जहां पर गायों को रहने के लिए प्रबंध किया जाता है, गो के लिए शाला। देखिए यहां पर बाद का यानी कि उत्तर पद प्रधान है। यहां पर कौन सा उत्तर पद जो है यहां पर प्रधान है, गो के लिए शाला। आप देख सकते हैं उत्तर पद यहां पर जो है प्रधान है, और दोनों पदों के बीच का जो कारक चिन्ह होता है वो क्या होता है? लुप्त हो जाता है। याद रखना, इन दोनों के बीच का जो कारक चिन्ह है वो क्या हो जाता है? लुप्त हो जाता है, छिप जाता है। इसलिए दोस्त गौशाला को जब आप देखेंगे तो यहां पर तत्पुरुष समास आएगा, गो के लिए शाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, जब दो या दो से अधिक पद मिलकर एक नवीन शब्द की रचना करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? देखिए जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, राजपुत्र। ठीक है, ये दो उनसे मिलके बना है, राजा प्लस पुत्र, राजा प्लस पुत्र। ये आपका पहला शब्द है, ये आपका सेकंड वर्ड है। जब इन दोनों को मिला दिया जाता है, इन दो शब्दों को, यहां पर देखिए ध्यान से, यहां पर काफी हवा चल रही है जहां पर मैं वीडियो बना रहा हूं, मैंने सोचा छत पर आकर बना लेता हूं, तो माफ़ कीजिएगा हवा को। तो आपने देखा राजा और पुत्र, ये दोनों शब्दों ने मिलकर एक छोटा शब्द बना लिया राजपुत्र, तो इसको समास बोलेंगे आप, जिसके बारे में ये पूरी वीडियो हम लेकर आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस समास में उपमेय उपमान का संबंध आता है वह कौन सा समास होता है? उपमेय उपमान का, याद रखना, उपमेय उपमान की जब भी बात होगी तो यहां पर बात होगी कर्मधारय समास की। ठीक है, कर्मधारय समास यानी कि जिसमें उत्तर पद प्रधान और पूर्व पद व उत्तर पद में उपमेय उपमान या फिर आप कहें विशेषण या विशेष्य का संबंध हो। उपमेय उपमान को आप क्या बोल सकते हैं? विशेषण और विशेष्य। ठीक है, जैसे कि चरण कमल, एक एक दो एग्जाम्पल ले लेते हैं। चरण कमल, ये इसका एग्जाम्पल हो गया। जैसे कि कमल के समान चरण, कमल के समान चरण। तो दोस्त ये आज की क्लास थी। आज की इस क्लास में मैंने आप लोगों से 10 क्वेश्चन पूछे। डेफिनेटली आपको इस क्लास में मज़ा आया होगा, और ऐसे ऐसे क्वेश्चंस अगर आप करते हैं तो यकीन मानिए आप अपने एग्जाम्स में बिल्कुल भी मार नहीं खाते हैं। तो दोस्त the VIP academy के साथ आप ज़रूर जुड़े रहें।
CTET का इकतीस तारीख को एग्ज़ाम है हमारा, उससे पहले ही लगभग मंडे से यानी कि कल से ही मैं REET के लिए, supertet के लिए और UPTET के लिए वीडियोस बनाना शुरू कर दूंगा। तो सिर्फ CTET वाले नहीं, बाकी सभी जो है टीचिंग एग्ज़ाम से रिलेटेड स्टूडेंट्स अगर हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने दोस्तों के मोबाइल पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हमारे back to school की एंड्रॉयड एप्लीकेशन को भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है दोस्त, ज़बरदस्त वीडियोस वहाँ पर हैं, जल्दी से जाएं, सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को, the VIP academy को। काफ़ी जल्दी हम बीस हज़ार होने वाले हैं। हमारा एम है आप लोगों तक क्वालिटी चीज़ें पहुंचाना, और आप देखेंगे जितनी भी वीडियोस हमारे चैनल पर होंगी वो एक से एक ज़बरदस्त होंगी, कोई भी हल्की चीज़ आपको यहाँ पर नहीं दिखेगी। तो दोस्त, अगर टीचिंग लाइन में आप हैं और आप ऑनलाइन तरीके से तैयारी करके अपने एग्ज़ाम्स को क्लियर करना चाहते हैं तो हमारा चैनल आपके लिए बेस्ट सिद्ध होगा। बाकी बताइएगा वीडियो कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते ज़रूर रहना है। Take care everyone.